आप देख रहे हैं टीएनबी।
उस बच्ची के हिजाब पहनने से यानी सर ढकने से किसी के पेट में दर्द क्यों? तो अगर वो दोनों काम कर रही है, अपनी शरीयत भी मान रही है और अपने मुल्क के संविधान को भी मान रही है, तो इसमें आपके पेट में दर्द क्यों? वो बच्चियां तो इस बात की जिद कर रही हैं कि हम पढ़ेंगे ज़रूर और हिजाब भी पहनेंगे और पढ़ेंगे भी ज़रूर। तो रोक कौन रहा है उन्हें पढ़ने से? रोक रही है भारतीय जनता पार्टी की सरकार, स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन, वो भगवाधारी गुंडे। असली मुद्दा है इस देश की अब तक की इतिहास की सबसे ज़्यादा बेरोजगारी, अर्थव्यवस्था का बुरा हाल, हाहाकार। देखिए, योगी जी जो कहते हैं कि सारे गुंडे चले गए, या तो जेल में हैं या फिर वो शमशान में है, कब्रिस्तान में है। तो आखिर ये लोग कौन हैं? ये कौन से गुंडे हैं? कौन से आतंकवादी हैं?
नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएनबी, मैं हूं आपके साथ निशा लकवाल। दरअसल बात जो है वो हिजाब से जुड़ी है, क्योंकि इस समय जो हिजाब का जो मुद्दा है या कहें कि हिजाब विवाद बन चुका है, लगातार तरह-तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। कर्नाटक से ये मुद्दा जो है वो सामने आया था। लोग, जनता की राय हमने जानी, स्टूडेंट की राय हमने जानी, क्या-क्या उनकी राय थी हिजाब पर, वो दे चुके हैं। इसी के साथ हमने स्वामी चक्रपाणि महाराज की भी इस पर राय जानी थी कि वो इस पर क्या सोचते हैं। इसी के साथ अब हम आ पहुंचे हैं AIMIM के Delhi Chief कलीमुल हफीज़ साहब के पास। उनसे जानते हैं कि जो हिजाब मुद्दा बन गया है, विवादों में आ गया है, उस पर वह क्या सोचते हैं। सर, पहले तो बहुत-बहुत स्वागत है आपका। जिस तरीके से ये विवाद जो चल रहा है, किस तरीके से देखते हैं आप इसको?
देखिए, भारतीय संस्कृति के रखवाले कहे जाने वाले, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा देने वाले, लव जिहाद और वैलेंटाइन डे की मुखालफत करने वाले, पश्चिमी संस्कृति की की मुखालफत करने वाले आज एक मासूम के हिजाब के मुखालिफ क्यों हैं? वो इसलिए हैं कि उनको हिजाब से कोई लेना देना नहीं है। उनको जो पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं हिंदुस्तान में, वो पांच में चार राज्यों में उनकी सरकारें हैं और उनके नीचे से ज़मीन खिसक रही है, वो हार रहे हैं, वो सारे मोर्चों पे फेल हुए हैं। उनके पास जनता को सामने करने का या जवाब देने का कोई जवाब नहीं है। लिहाजा वो तमाम उन मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए एक फैब्रिकेटेड मुद्दा लेकर आए हैं बच्चियों के हिजाब का। जहाँ तक हिजाब का ताल्लुक़ है, वो बच्चियाँ पिछले कई सालों से हिजाब पहनकर आ रही थी।
उनको कोई परेशानी नहीं थी, स्कूल को कोई परेशानी नहीं थी। अचानक वहाँ स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन को एतराज़ हो गया उनके स्कूल, उनके हिजाब पहनने पर। फिर कुछ भगवाधारी गुंडे हायर किए गए और उन गुंडों को बाकायदा भगवा शालें मुहैया कराई गई और वो पूरा एक ड्रामा हुआ और उन्होंने बच्चियों को घेरने की कोशिश की। उसमें एक बहादुर बच्ची मुस्कान, जिसने उन गुंडों को का सामना करते हुए बहादुरी की एक मिसाल पेश की और ज़ाहिर बात है कि एक मजहबी नारे के थ्रू उस बच्ची को वो घेर रहे थे, तो उस बच्ची का भी जो मज़हब है उसने भी अल्लाह अकबर की सदा बुलंद कर दी और वो वीडियो वायरल हो गया और अब फिर वो एक मुद्दा बन गया। ज़ाहिर है इसलिए आज आप बाइट लेने आए हैं। तो ना तो ये कोई देश का मुद्दा है, ये भारतीय जनता पार्टी, संघ परिवार और भगवा परिवार का एक असल मुद्दों से ध्यान भटकाने का एक नाकाम चाल है। दूसरी बात, जहां तक मुस्कान के हिजाब पहनने का हक है, ये भारत का संविधान उस बच्ची को इसकी इजाज़त देता है कि वो अपने मज़हब पे अमल कर सके। और वो ही नहीं, भारत का संविधान हर मज़हब के मानने वाले को, लड़के लड़की को इस बात की इजाज़त देता है कि वो अपने मज़हब पे अमल करें और वो मज़हब जो उसके बेसिक एसेंशियल हैं या जो उस पर अमल करना चाहते हैं वो किस तरह से रहें, किस तरह से पहनें, किस तरह से खाएं, उनको आज़ादी है। इसलिए स्कूल भी कर्नाटक सरकार के दबाव में आज उन बच्चियों को हिजाब पहनने से रोकना चाहता है, वो भी नहीं रोक पाएगा। मामला अभी चूंकि अदालत में चल रहा है और अभी अदालत का क्लियर कट फैसला नहीं आया है, तो फैसले के बाद हम साफ तौर पे बात कह पाएंगे। लेकिन जहाँ तक हिजाब पहनने का ताल्लुक़ है और हिजाब में रहने का ताल्लुक़ है, तो मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि जब आपको किसी के कम कपड़े पहनने पे एतराज़ नहीं है, आप इसको उस बच्ची की या उस औरत की आज़ादी की, को की तरह देखते हैं, तो अगर वो बच्ची कुछ ज़्यादा कपड़े पहनना चाहती है, सर ढकना चाहती है, तो आपको एतराज़ क्यों? उस बच्ची के हिजाब पहनने से यानी सर ढकने से किसी के पेट में दर्द क्यों? क्या वो किसी को तकलीफ़ पहुंचा रही है? तो यहाँ वो आईनी भी दुरुस्त है, यानी कि संवैधानिक भी ठीक है, इंसानी तौर पे भी, यानी उस औरत को आज़ादी है जिस तरह से रहे, आप कौन होते थे चेक करने वाले? तो इसलिए AIMIM का ये क्लियर कट स्टैंड है कि ये भारतीय जनता पार्टी और उसके अलायंस को अकलियत को टारगेट करने का एक नाकाम मंसूबा था जो अल्हम्दुलिल्लाह फेल हो गया।
बीजेपी की आप बात कर रहे हैं कि चुनाव चल रहे हैं तो इसलिए बीजेपी जो है इसे मुद्दा बना दिया है, लेकिन बीजेपी लगातार कह रही है कि जो कांग्रेस है वो इसे मुद्दा बना रही है, नाबालिग बच्चों के कंधे पे रख के बंदूक चला रही है ताकि कुछ ना कुछ जो है चुनाव में कुछ फैसला अलग आ जाए।
नहीं, इवन कांग्रेस या समाजवादी पार्टी या दूसरी और पार्टियां जो मुसलमानों को वोट लेती हैं, वो तो इस मुद्दे पर उन्हें तो आवाज़ ही नहीं आ रही है। एक एएनआई के रिपोर्टर ने अखिलेश यादव से पूछा कि इस इसी मुद्दे पे कि आपका क्या कहना है, तो बोले मुझे आवाज़ नहीं आ रही है। यानी उन्हें मुसलमानों के मुद्दों की अब आवाज़ भी आना बंद हो गई है। तो ये मुद्दा क्या बनाएंगे? ये मुद्दा तो भारतीय जनता पार्टी बना रही है अलबत्ता AIMIM के सुप्रीमो ने बड़ी शानदार बात कही और ये कहा कि आखिर वो हमारी बच्ची है, उस बच्ची का ये आईनी हक है, इसलिए हम उसको डिफेंड कर रहे हैं कि और उन्होंने ये भी कहा चाहे उसकी जगह आज वो मुस्कान है, अगर वो लक्ष्मी होती तो हम लक्ष्मी के लिए बात करते, क्योंकि ये बच्चियों की आज़ादी का मामला है कि वो सर ढके या सर खुला रखें। आप कौन होते हैं उनको रोकने टोकने वाले?
जी। आ, इसी के साथ ही मुख्तार अब्बास नकवी ने भी कहा है कि ये एक सुनियोजित साजिश है, ये कहें कि एक तरीके से उनको रोका जा रहा है कि आगे वो शिक्षा ना ले पाएं, इस तरीके के बयान भी जो है वो सामने आ रहे हैं।
मुख्तार अब्बास नकवी की बात सही है, ये सुनियोजित साजिश है और ये सुनियोजित साजिश उन भगवाधारियों की है जिस जिसके हिस्से के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी हैं।
जी।
दूसरी बात, वो बच्चियां तो इस बात की जिद कर रही हैं कि हम पढ़ेंगे ज़रूर और हिजाब भी पहनेंगे और पढ़ेंगे भी ज़रूर, तो रोक कौन रहा है उन्हें पढ़ने से?
जी।
रोक रही है भारतीय जनता पार्टी की सरकार, स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन, वो भगवाधारी गुंडे और वो वहाँ का एमएलए, ये सब मिलके ऐसा माहौल बना रहे हैं कि जो बच्चियाँ हिजाब पहन रही हैं उनको स्कूल में ना आने दिया जाए। वही तो उनका जो उन्होंने गेट पे रोका था, जहाँ पे कुछ बच्चियाँ डर भी गई थी, लेकिन उसमें मुस्कान बहादुर बच्ची ऐसी थी जो वहाँ पहुँची, उसने अपनी स्कूटी खड़ी की और बिल्कुल बहादुरी के साथ वो अपने क्लासरूम में गई। तो वो बच्चियाँ तो कोशिश कर रही हैं एजुकेशन लेने की, हाँ ये भगवाधारी बच्चियों को एजुकेशन लेने से रोक रहे हैं।
लेकिन जो जिस आप जो कह रहे हैं, जो लड़के जो, जो केसरी पट्टा डालकर आए थे, वो कह रहे हैं कि अगर लड़कियां हिजाब पहनकर आएंगी तो हम भी जो है भगवा पट्टा डालकर आएंगे और ऐसी ही पढ़ाई करेंगे, ऐसी ही क्लासरूम में आएंगे।
तो उन्हें किसने रोका है? वो भगवा पट्टा डालें, वो काला पट्टा डाल लें, वो नीला पट्टा डाल लें, उन्हें रोका किसने? उन्हें क्या उस बच्ची के हिजाब पहनने से उनके भगवा पट्टा डालने का कोई ताल्लुक नहीं। वो भगवा पट्टा क्यों डाल रहे हैं, नहीं डाल रहे हैं, वो वो जाने, हमें कोई एतराज़ नहीं है उनसे। वो स्कूल तय करे और वो तय कर लें। हमारा सिर्फ इतना सा कहना है कि अगर हमारी बच्ची, उसमें और भी बच्चियां हैं, बहुत सारी बच्चियां जो हिजाब नहीं पहन रही हैं, बहुत सारी बच्चियां जो हिजाब पहन रही हैं, तो उन बच्चियों की उनको आज़ादी देनी चाहिए। वो जो उनकी उनका मन है उन्हें करते रहना देना चाहिए और वो एजुकेशन लेना चाहती हैं, मुल्क की खिदमत करना चाहती हैं पढ़ाई लिखाई करके, तो उनको मौका देना चाहिए। आज एक बात बताइए, पूरे दुनिया में सबसे प्रोग्रेसिव मुल्क जिसने सबसे कम टाइम में जो तरक्की की है जिस मुल्क ने, वो सिंगापुर है। सिंगापुर ने कम सबसे कम टाइम में दुनिया के टॉप कंट्रीज में पहुंचा है वो, और वो धर्मनिरपेक्ष भी है। उस सिंगापुर ने अपनी राष्ट्रपति एक हिजाबी क्लेडेड वुमेन को चुना है, तो आखिर वो वहां राष्ट्रपति है वो लेडी। तो जब सिंगापुर की एक राष्ट्रपति बन सकती है हिजाबी cladded women, FIFA world cup में हिजाब पहनकर फुटबॉल खेलने की इजाज़त है, बास्केटबॉल वर्ल्ड कप में हिजाब पहन के बास्केटबॉल खेलने की इजाज़त है। इस बार जो अभी जो नोबेल पीस प्राइज मिला है जिसको, वो लेडी हिजाब क्लेडेड वुमेन है। तो हिजाब क्लेडेड वुमेन पायलट हैं, हिजाब क्लेडेड वुमेन डॉक्टर्स हैं, हिजाब क्लेडेड वुमेन वकील हैं। तो हिजाब आड़े कहाँ आ रहा है? हिजाब बिल्कुल पर्सनल चीज़ है, किसी औरत का एक उसके ड्रेस, उसका अपना, उसकी अपनी चॉइस है, वो चाहे साड़ी पहने, चाहे शलवार कुर्ता पहने, चाहे टॉप स्कर्ट पहने, चाहे वो जीन्स पहने, चाहे वो हिजाब पहने।
अलीगढ़ में भी अभी एक न्यूज़ सामने आई है, वहाँ भी बहुत से लड़के जो हैं वो केसरी रंग का गले में पट्टा डालकर रुद्राक्ष पहन के जो है वो दिखाई दिए काफ़ी संख्या में।
हाँ, तो तो जाया करें वो। देखिए, किसी का, हर ग्रुप का, हर अपने मज़हब के मानने वाले का अपना अकीदा है, वो जैसे चाहे रहे। और इसकी, इस मुल्क की खूबसूरती ये है कि ये धर्मनिरपेक्ष मुल्क है, इसमें तमाम मज़ाहिब, तमाम ज़बानें, तमाम इलाके के जो कल्चर्स हैं, उनको सबको आज़ादी है अपने हिसाब से अपने रहने की। आप देखें हिंदू मज़हब में भी कितने ऐसे त्यौहार हैं जो साउथ में मनाए जाते हैं, नॉर्थ में नहीं होते। कितने जैसे छठ पूजा है या और बहुत सारी जो नॉर्थ इंडिया का जो त्यौहार है वो साउथ में नहीं मनाया जाता। ऐसी ज़बानें हैं, ऐसे ही बहुत सारे गॉड हैं जो चेंजेस हैं। एक ही मज़हब के अलग अलग भगवान हैं, कोई विष्णु को मानता है, कोई राम को मानता है, कोई काली माँ को मानता है, कोई दूसरी चीज़ को, किसी देवी की पूजा करता है। तो ये इस खूबसूरत गुलदस्ते की खूबसूरती ये है कि हर मज़हब का मानने वाला आज़ादी के साथ अपना मज़हब माने, आज़ादी की तरह अपना ड्रेस पहने। आज हमारे सिख भाई हैं, सिख भाइयों को सरदार, उनकी औरतें जो होती हैं वो दुपट्टे से सर ढकती हैं, मर्द उनके जो है पगड़ी बांधते हैं, दाढ़ी रखते हैं, चाहे वो फौज में हो, चाहे वो किसी सरकारी नौकरी में हो या प्राइवेट में हो। और हमें क्या एतराज़ है उनसे? कोई एतराज़ नहीं है। तो इसी तरीके से मुसलमान यहाँ पे एक हज़ार साल से आबाद है और एक हज़ार साल से ज़्यादा हो गया उसको यहाँ आबाद हुए, और वो अच्छे से रहता है, किसी को कोई परेशानी नहीं हुई। आज आज अचानक 2022 में उडुपी में एक कौन सा ऐसा शगुफा छोड़ दिया गया जो एक बच्ची के हिजाब पहनने से तकलीफ हो गई। ये निशा जी, ये क्लियर कट असली मुद्दों से ध्यान भटकाने का एक जो ये भगवा चाल है, इसको देश रिजेक्ट कर चुका है।
असली मुद्दे क्या है, मैं आपसे जानना चाहूँगी।
असली मुद्दा है इस देश की अब तक के इतिहास की सबसे ज़्यादा बेरोजगारी, अर्थव्यवस्था का बुरा हाल, हाहाकार। आपने कल अगर अखबार में भास्कर भास्कर की आपने अगर खबर पढ़ी हो, एक लाख लोगों का सोना नीलाम होगा, हाहाकार है। ऐसा कभी सुना है कि एक लाख लोग जो गिरवी लेके अपना सोना गिरवी रख के अपनी दिनचर्या चला रहे हों और अब उतने भी हाल नहीं है कि सोना छुड़ा सकें, उनका नीलाम हो रहा है।
सरहदें महफूज नहीं है। स्वास्थ्य व्यवस्था आपने कोरोना में देखी कैसे लाशें तैर रही थी दरियाओं में, किस तरीके से ऑक्सीजन के लिए लोग तड़प रहे थे। आपसी भाईचारे को पूरी तिलांजलि दी जा चुकी है, जगह जगह मॉब लिंचिंग हो रही है, इंटरनल सिक्योरिटी का हाल बुरा है। तो आखिर मुल्क में है क्या? सिर्फ दो लोग हैं जिनकी वेल्थ इसी एक डेढ़ साल में कोरोना काल में डबल हो गई, वो चालीस बिलियन से 91 बिलियन पे पहुंच गए अडानी। इसी तरीके से अंबानी 50 बिलियन से 90 बिलियन पे पहुंच गए। ये ये कहा जा रहा है कि सिर्फ चार लोग देश को चला रहे हैं, दो गुजराती देश को बेच रहे हैं और दो गुजराती देश को खरीद रहे हैं। तो ये जो चार लोग हैं, इन्होंने जो पूरा बेड़ा गर्क करा पूरे हिंदुस्तान का, वो सारी सरकारी जितनी अब तक संस्थान बने थे सबको बेच रहे हैं। बीएसएनएल हो, एयरलाइंस हो, पेट्रो पेट्रोलियम कंपनीज हो, रेलवे हो, यानी वो वो चीज़ें बेच दी इन्होंने जिनको आप सोच नहीं सकते कि ये बेची भी जा सकती है। रेलवे के बारे में कभी आप सोच सकते थे कि कोई सरकार बेच सकती है, लेकिन इतनी बेशरम सरकार है, इसने उसको भी बेच दिया। उसके बाद भी मोदी जी पे कोई असर नहीं है, उसके बाद भी योगी जी पे अब भी कोई असर नहीं है। पूरा उत्तर प्रदेश में बुरा हाल है। जो जहां चुनाव है उत्तर प्रदेश में, वहां की जो जीडीपी है वो नेशनल एवरेज से आधी से भी कम है। वहां बेरोजगारी का आलम पूरे हिंदुस्तान का डबल से भी ज़्यादा बेरोजगारी है। तो जब असल मुद्दों पे आप बात नहीं करोगे, ख़ास तौर से दो तबकों के उन्होंने टारगेट किया हुआ है, एक दलित और एक मुस्लिम। मुसलमानों के साथ तो पता नहीं क्या कौन से इनको बुग्ज है कि उनकी तो जैसे ये हिजाब कोई इशू नहीं है, मतलब बे इशू को इशू बना रहे हैं।
फिर से सर मुद्दे पे आते हैं, बात करते हैं हिजाब की ही। जो मुस्कान लड़की है, जैसे कि वीडियो सामने आई, सबने देखी, उसके बाद लगातार कहा भी यही जा रहा है कि जो मुस्कान है उसका बैकग्राउंड जो है वो पॉलिटिक्स से आता है।
नहीं, मुस्कान ने जो अपने इंटरव्यू में कहा वो ये ज़रूर कहा कि वो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की वीडियो सुनती है, उससे हौसला लेती है। बाकी वो बच्ची तो अभी स्टूडेंट है और अभी अपनी पी कॉलेज गोइंग ही है।
काफी सारे लीडर्स के साथ फोटो देखी गई थी, कन्हैया कुमार भी थे उसमें, जो फोटो जो सामने आई।
नहीं, वो तो देखिए बच्चों का शौक़ होता है कि वो जो इस वक्त के ट्रेंडिंग जो लोग होते हैं उनके साथ वो हो, लेकिन अगर बैकग्राउंड एजुकेशन उससे भी हो, सियासत से भी हो, तो क्या फ़र्क पड़ता है। हर हर हिंदुस्तानी का बैकग्राउंड सियासी होता है, चूँकि वो जमहूरियत में लोकतंत्र की खूबसूरती है कि हर आदमी सियासत करता है, वोट डालने जाता है, वो एक सियासत है।
नहीं, जैसा आपने मतलब कहा कि जो बीजेपी लोग ये सब कर रहे हैं, जो लोगों को उन्होंने भेजा है, जो आप बता रहे थे इस तरीके से एक लड़की पे सारे जो लोग आ गए थे, तो क्या इसी एवज में मुस्कान की साइड से इस तरीके की कोई चीज़ ना हुई हो वायरल करने के लिए?
नहीं नहीं, देखिए मुस्कान के साथ तो ये हुआ कि जो सात आठ लड़कियां उस ग्रुप में थी वो हमेशा हिजाब में आती थी, लेकिन जब उन्होंने उनको मना किया गया और उसने जब उन्होंने रेसिस्ट किया तो क्लास की सारी लड़कियों ने फिर जो भी तीस चालीस लड़की थी सब ने हिजाब पहना।
जी।
तो वो ज़रूर क्लास की लड़कियों ने उनको प्रोटेस्ट के लिए हिजाब पहना था कुछ दिन के लिए।
लेकिन ये जो भगवाधारी गुंडे हैं, ये तो सिर्फ दो तीन बच्चे हैं सिर्फ क्लास के उनके, बाकी सारे बच्चे उस कॉलेज के भी नहीं हैं, वो बाहर से बुलाए गए हैं। तो इसमें कोई अगर मुस्कान के साथ कुछ कोई ग्रुप होता तो लोग आते वहाँ पे, तो ऐसा हुआ कि कोई नहीं आया वहाँ, वो अकेले वो क्लास के ही बच्चे हैं उसमें।
तो जिस तरीके से हमने देखा कि जैसे असदुद्दीन ओवैसी जी हैं, वो भी जो है बयान दे रहे हैं लगातार, बीजेपी की साइड से भी बयान आ रहे हैं, प्रियंका गांधी ने भी बोला है, बॉलीवुड से भी प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं लगातार। तो ऐसा नहीं लग रहा है कि इस मुद्दे को ज़्यादा तूल दिया जा रहा है जिससे कि कुछ लोगों को राजनीतिक फ़ायदा मिल सके?
ये तो मैंने आपको पहले ही कहा। अब आप जो मुझसे आज बाइट लेने आई हैं, क्यों लेने आई? चूँकि एक मुद्दा बन जाता है तो आप राजनीतिक लोगों के पास जाते हैं और उनका फिर मौक़िफ़ जानते हैं। तो हमारा मौक़िफ़ ये है कि ये एक राजनीतिक मुद्दा नहीं है, ये हमारा एक संवैधानिक अधिकार है और बच्चियों की आज़ादी का सवाल है, ख़ास तौर से औरतों के एम्पावरमेंट का सवाल है। अगर आप सही मायनों में अपने लेडी का और औरतों का सशक्तिकरण चाहते हैं तो उनको आपको आज़ादी देनी होगी, उनको इस बात की इजाज़त आपको देनी होगी कि वो जो चाहे पहने। सर जहाँ तक ढकने और न ढकने का सवाल है, ये भी आज़ादी उन्हीं पे छोड़नी होगी आपको, और ये भारत का संविधान भी कहता है। अब आ जाइए, वो मुस्लिम खातून है एक और वो सर ढक रही है तो उसका मज़हब भी इसकी इजाज़त देता है, उसको शरीयत भी उसकी कहती है कि वो सर ढाके। तो अगर वो दोनों काम कर रही है, अपनी शरीयत भी मान रही है और अपने मुल्क के संविधान को भी मान रही है, तो इसमें आपके पेट में दर्द क्यों? तो इसलिए ये फ़ायदा नुकसान की चीज़ नहीं है। अब जो पार्टियां इसको फ़ायदा बनाना चाहती हैं, वो तो मैंने जैसे पहले कहा, अपने असल नाकामी से ध्यान भटकाने की कोशिश है। हमारे लिए ये एक मुद्दा है, सिर्फ हमारी बच्ची की आज़ादी और उसके हक़ का सवाल है।
जैसा आपने कहा कि हिजाब जो है वो लड़की का खुद का संवैधानिक हक है, वो चाहे तो पहने ना पहने, लेकिन कुछ लोगों से जब हमने बात की, मुस्लिम कम्युनिटी के लोगों से जब हमने बात की, तो उनका साफ तौर पर यही कहना था कि हम जो है उनको बुर्का इसलिए पहनाते हैं ताकि कोई जो है लड़के लोग जो बाहर होते हैं वो उनको बुरी नज़र से ना देखें और उनका रेप ना हो। ये चीज़ सामने आई थी, तो ये कितना सही है?
नहीं, ये तो खैर एक बिल्कुल डिफरेंट पर्सपेक्टिव में बात चली जाएगी। इन जनरल आप जब तक अपने माशरे को यानी समाज को आप सेफ नहीं रखेंगे, क्लीन नहीं रखेंगे, तब तक ये सब चीज़ें रुकने वाली नहीं है, रेप या कुछ भी। उसमें सबसे पहले आता है लॉ एंड ऑर्डर, दूसरे नंबर पर आता है जस्टिस, कि आप लॉ एंड ऑर्डर कितना, आपका पुलिस कितनी मुस्तैद है। दूसरे नंबर पर अगर कोई हो भी जाता है इंसिडेंट तो उसको न्याय कितना ज़बरदस्त मिला। अगर न्याय सही मिल गया और रेप विक्टिम को उसकी उसके न्याय मिल गया और जो करने वाला है उसको सज़ा मिल गई तो फिर नहीं होगा। तीसरे नंबर पर आता है अप्रोच, जो समाज में बनता है, किसी को एक टारगेट कर लिया जाता है तो उसका फिर इजीली उसकी बच्चियां टारगेट हो जाती हैं।
जहाँ तक पर्दे का ताल्लुक है तो पर्दे का जैसे मैंने कहा, भारतीय संविधान में औरत को आज़ादी देना उसका सशक्तिकरण है, वो चाहे तो सर खुला रखे चाहे सर बांधे। दूसरा आप आ जाइए मज़हब में, इस्लाम मज़हब ये कहता है कि औरतें अपने अपनी इतना हिजाब करें कि वो अपने एसेंशियल जो उनके पार्ट्स हैं, जो आ, क्या कहते हैं, जो मॉडेस्टी और वो ढकी रहे, अपने बालों का अपने सर को ढक के निकलें, नज़रें नीचे रखें। यही चीज़ मर्दों के लिए भी है कि वो भी अपनी नज़रों को नीचे रखें। अगर कोई ऐसी चीज़ आपको उनको नज़र आती है तो नज़र उससे फेर लें कि जिससे बेहयाई होती हो। तो ये चीज़ दोनों के लिए है इस्लाम में। लेकिन यहाँ सवाल इस्लाम से ज़्यादा भारत के संविधान का है कि जब कोई बच्ची अपने संवैधानिक अधिकार का इस्तेमाल करके अपना सर ढकना चाहती है तो आप कौन होते हैं उसको रोकने वाले? सवाल ये है।
एक और सवाल, एक तरफ जय श्री राम और दूसरी तरफ अल्लाह अकबर, क्या कहेंगे?
देखिए, उस बच्ची ने भी कहा ये बात कि जब मुझे गुंडों ने घेर लिया और गुंडे मेरी तरफ आ, वो भगवा कपड़ा कर रहे थे और बार बार एक नारा लगा रहे थे पर्टिकुलर, तो बोले मैं डर गई। अब डरने के बाद इंसानी फितरत है कि वो हर उस जगह से मदद चाहता है जिस पे उसका यकीन होता है, फेथ होता है। तो मुस्कान का भी फेथ जो है वो अल्लाह पे है, तो मुस्कान ने अल्लाह अकबर कह दिया। अल्लाह अकबर के मानी है सबसे बड़ा अल्लाह है, अल्लाह अकबर के मानी कुछ और नहीं है। तो उसने भी कहा अल्लाह अकबर, यानी मैं तुमसे नहीं डरती, मैं डरती हूँ तो ऊपर वाले से डरती हूँ, वही सबसे बड़ा है। तो ये एक एक नेचुरल उसका रिएक्शन था। ये कोई कोई इसको मैं ये नहीं समझता कि उसको सोच कर आई थी कि उसने जय श्री राम कहना है, उसने अल्लाह अकबर कहना है। ये तो जिस तरह से चोट लगती है तो आप अपने माँ बाप को पुकारते हो, ख़ासतौर से माँ को ही पुकारता है हर आदमी जब चोट लगती है, या अपने भगवान को पुकारता है जब उसको तकलीफ़ होती है। तो मुसलमानों का भगवान अल्लाह है, तो वो अल्लाह को पुकार लिया उसने, तो अल्लाह अकबर कह दिया। तो ये बिल्कुल नेचुरल रिएक्शन है, इसमें कोई ये ज़रूर है कि इसको ज़्यादा तूल दिया जाएगा तो फिर ये एक एक फैशन सा बन जाएगा कि कुछ जय श्री राम कहेगा तो वो अल्लाह अकबर कहेगा। इससे लोगों में, ख़ासतौर से भारत के नागरिकों में दूरी बढ़ सकती है, कशीदगी बढ़ सकती है और एक नया ट्रेंड चल सकता है जो कि मुल्क की सालमियत के लिए, मुल्क की अखंडता के लिए अच्छा नहीं है।
कोर्ट का फैसला अभी पूरी तरीके से साफ नहीं हुआ है, क्या लगता है आपको अगर हक में फैसला नहीं आता है तो आगे क्या?
नहीं, कोर्ट का तो फैसला संविधान के हक में ही आएगा। कोर्ट का कोर्ट फैसला यही देने वाला है कि बच्ची का वो मौलिक अधिकार है और बच्ची अपने सर ढक सकती है। ये हो सकता है कि जो यूनिफॉर्म का कलर है उस कलर का वो हिजाब पहन ले, वो एक अलग बात है, वो यूनिफॉर्म का ही पार्ट हो जाएगा। मैं खुद भी स्कूल चलाता हूँ, हमारे स्कूल में भी स्कार्फ है, हमारे यहाँ मुस्लिम बच्चियाँ स्कार्फ पहन के आती हैं, बट वो वाइट कलर का स्कार्फ है, और नॉन मुस्लिम बच्चियाँ स्कार्फ नहीं पहन कर आती, वो नॉर्मल यूनिफॉर्म में आती हैं। तो इसी तरह का अगर और भी स्कूल इसको अडॉप्ट करते हैं और मुस्लिम बच्ची जो हिजाब पहनना चाहती है, बहुत सारी मुस्लिम बच्ची हमारे यहाँ भी हैं जो स्कार्फ नहीं पहनती हैं, और जबकि सी बी एस ई स्कूल है और टेन प्लस टू स्कूल है बाकायदा, उत्तर प्रदेश में है, तो हमारे यहाँ प्रैक्टिस चल रही है, ना हिंदुओं को एतराज़ है ना मुसलमानों को एतराज़ है, और बाकायदा स्कूल में सब बच्चे एजुकेशन लेते हैं।
एक आखिरी सवाल से मैं जो है समाप्त करना चाहूँगी। असदुद्दीन ओवैसी पे जो हमला हुआ था, हालांकि दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है, जो जिस तरीके से ये हमला हुआ था, फायरिंग उन पे की गई थी उनकी गाड़ी पे, इसको, इस पर दो शब्द क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, योगी जी जो कहते हैं कि सारे गुंडे चले गए, या तो जेल में हैं या फिर वो शमशान में है, कब्रिस्तान में है, तो आखिर ये लोग कौन हैं, ये कौन से गुंडे हैं, कौन से आतंकवादी हैं जो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब पे गोली चला रहे हैं? एक चुने हुए सांसद की, जो चार बार का सांसद, दो बार का एमएलए, एक पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष है, उस पर गोली चला रहे हैं। दूसरी बात, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने भी कही ये बात कि आखिर ये जांच एजेंसियां कब पता लगाएंगी कि इसके पीछे कौन लोग हैं। ये आखिर ये जो भगवाधारी जो रेडिकलाइज हो रहे हैं, ये कौन सी सोच से, कौन सा लिटरेचर पढ़ के ये रेडिकलाइज हो रहे हैं, कौन सा ग्रुप इनको रेडिकलाइज कर रहा है, और ये मुल्क के लिए बहुत ख़तरनाक है। अगर मुल्क का मेजोरिटी जो मज़हब है यानी हिंदू मज़हब, इसमें अगर रेडिकलाइजेशन शुरू हो गया तो इस मुल्क को तबाही से कौन बचाएगा, कौन रोकेगा? क्योंकि रेडिकलाइजेशन किसी भी समाज, किसी भी देश के लिए एक दीमक है, एक तबाही है। जो भी समाज रेडिकलाइज अपने नौजवानों को करेगा वो खुद उसकी आग में खुद जलेगा। तो आज जो समाज रेडिकलाइज कर रहा है, आखिर धर्म संसद हो रही है, उस पर कोई पाबंदी नहीं है। धर्म संसद करने वाले, खुलेआम नरसंहार का मांग करने वाले एक महीने में जेल से बाहर आ जाते हैं। और जो नॉर्मल सिद्दीक कप्पन, जिसने नॉर्मल सिर्फ हाथरस की जो जो वाल्मीकि बच्ची जो जल गई थी उसको सिर्फ रिपोर्ट कर दिया था, तो आज तक यूएपीए में वो जेल में बंद है, उसको जमानत नहीं मिल रही। जिन्होंने दिल्ली दंगों, यूएपीए के खिलाफ, सॉरी सीएनआरसी के खिलाफ जो प्रोटेस्ट किए थे, उसमें जो बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे थे आज तक जेलों में बंद हैं, पाँच पाँच सौ दिन हो गए, दो दो साल हो चुके उनको बच्चों को सिर्फ प्रोटेस्ट करने में, सिर्फ नारे लगाने में। और ये तो जेनोसाइड कॉल दे रहे हैं बाकायदा। तो ये जो जो डबल स्टैंडर्ड है भारतीय जांच एजेंसियों का कि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब पे गोली चलाने वाले पे यूएपीए तक नहीं लगा,
तो क्या लगता है आपको निष्पक्ष जांच होगी इसकी?
कैसे हो सकती है निष्पक्ष जांच जब धारा ही नहीं लगा रहे आप? जब धारा कम से कम इन जब जब नॉर्मल प्रोटेस्टर पे आप, नॉर्मल रिपोर्टर पे आप यूएपीए लगा रहे हो, तो जो गोली चलाने वालों पे आप यूएपीए क्यों नहीं लगा रहे? इसी तरीके से जामिया में जिसने गोली चलाई थी वो भी बाहर घूम रहा है और वो हीरो बन गया, उसकी गारलैंडिंग हो रही, जगह जगह जा रहा है और उसको हाथ पहनाया जा रहा है। इसी तरीके से शाहीन बाग में गोली चलाई गुर्जर ने, उसकी भी जो है लोग उसे हीरो बना रहे हैं, ऐसे ही इसको भी लोग हीरो बनाएंगे। तो सवाल ये, ये देश किस तरफ जा रहा है? ये सरकारें क्या कर रही हैं? ये जांच एजेंसियां क्या कर रही हैं? जब आप सोचने पे बड़े-बड़े बुद्धिजीवी, बड़े-बड़े लिखने वाले लेखक जेलों में सड़ रहे हैं। भीमा कोरेगांव केस है जो महाराष्ट्र का, उसमें कितने लोग अंदर बंद हैं, कितने यूएपी सीए प्रोटेस्ट के अंदर में कितने लोग गोली से मारे गए, कितने लोग जेलों में बंद हैं, आज तक उनको जमानत नसीब नहीं हुई है। डॉक्टर अगर किसी को ऑक्सीजन सप्लाई कर रहा है और ऑक्सीजन की कमी बता रहा है, तब उसके अंदर यूएपीए में वो बंद है। तो और ये गोली चलाने वाले खुलेआम घूम रहे हैं, क्योंकि ये एक पर्टिकुलर भगवा संगठन से इनका ताल्लुक है, ये बाकायदा ट्रेनिंग लिए हुए हैं, उनसे मोटिवेटेड हैं और ये रेडिकलाइज हो चुके हैं। तो अगर मुल्क का इतना बड़ा तबका रेडिकलाइज हो गया है तो उसको रोकने की ज़रूरत है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने पार्लियामेंट में भी मांग की थी, ये हमारी मांग है कि जो भारत का गृह मंत्रालय है उसके अंडर में जो आंतरिक सुरक्षा विभाग में सारे मज़हब का एंटी रेडिकलाइजेशन डिपार्टमेंट बनाया जाना चाहिए, ताकि किसी मज़हब में भी रेडिकलाइजेशन ना हो। चूँकि रेडिकलाइजेशन होगा तो ये मुल्क के लिए तबाहकुन होगा।
AIMIM के Delhi Chief कलीमुल हफीज़ जी का की क्या राय है ये आप सुन चुके हैं। हिजाब विवाद जिस तरीके से लगातार बढ़ता जा रहा है, मुद्दा बना दिया गया है। साफ तौर पर उन्होंने कहा है कि पांच राज्यों में जो चुनाव हो रहे हैं उनको फायदा पहुंचाने के लिए जो है ये काम किया जा रहा है। लगातार कुछ ही जो विद्यार्थी थे, जो जब ये वीडियो सामने आया तब साफ तौर पर ये देखा गया कि एक लड़की थी और उनमें से कुछ ही जो थे वो स्टूडेंट थे, बाकी लोग बाहर से थे। उनको जो है केसरी रंग का जो है पट्टा दिया गया था ताकि वो इस तरीके का रूप दिया जाए, विवाद इसको कर दिया जाए, इसको मुद्दा बना दिया जाए। इसी के साथ ही जो असदुद्दीन ओवैसी पर जो हमला हुआ है उस पर क्या सोचते हैं ये भी उन्होंने राय रखी। इसी के साथ ही जिस तरीके से जो चुनाव है उसका ध्रुवीकरण हो ये भी साथ में साथ कहा जा रहा है। इसी के साथ ही बात यह भी है कि चुनाव है तो जाहिर सी बात है कोई ना कोई मुद्दा सामने आएगा ही। उन्होंने यह भी कहा कि जो मेन मुद्दे हैं उन्हें ना देते हुए एक नया मुद्दा जो है वो उजागर हर बार की तरह कर दिया जाता है ताकि जो और जो देश के अहम मुद्दे हैं उन पर ध्यान ना जाए। मुद्दे क्या थे जो अहम थे देश के, ये भी जो है हमें कलीमुल सर ने बताया। आप इस पर क्या सोचते हैं, क्या अपनी राय रखते हैं, कितने सहमत हैं और कितने नहीं, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। कैमरा पर्सन शुभम सिन्हा के साथ मैं निशा लखवाल, टीएनबी न्यूज़, दिल्ली।
हमारे नए अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। साथ ही हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें।